Hello students, this is Prachi, welcome to our channel. आज हम करने वाले हैं class 9 exercise 2.5 के क्वेश्चन नंबर 1 टू 8। अगर आपको 1 टू 8 में कोई भी क्वेश्चन देखना है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर टाइम स्टैम्प देख सकते हैं, वहां आप क्लिक करेंगे तो वहीं से आपका क्वेश्चन स्टार्ट हो जाएगा। ऑल्सो अगर अभी तक आप लोगों ने यहाँ तक की जो वीडियोस हैं नहीं देखी हैं, एक्सरसाइज 2.4 तक की वीडियोस नहीं देखी हैं, तो उन सबका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहाँ पर जाकर प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं विद विद exercise 2.5 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। क्या कहता है, use suitable identities. Suitable identities का यूज़ करो और इनका क्या फाइंड करना है, प्रोडक्ट फाइंड करना है। तो प्रोडक्ट का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लिकेशन। अगर मेरे को ये ना लिखा होता कि आइडेंटिटीज यूज़ करके इनका प्रोडक्ट करना, तो मैं सीधा सीधा करती x को पूरे से फिर 4 को पूरे से और उसको सॉल्व करके मैं आंसर ले आती। लेकिन इन्होंने बोला है आइडेंटिटीज लगाओ भाई, है ना। तो कौन सी आइडेंटिटीज होती हैं, हम इससे पहले वाले एग्जाम्पल्स वाले वीडियो में आइडेंटिटीज पढ़ चुके हैं। अगर वो वीडियो भी नहीं देखी आपने अभी तक, उसका लिंक मैं आई बटन पे डाल दूंगी, आप वहाँ पे क्लिक करोगे आपको वो वीडियो मिल जाएगी। फॉर this video मैं आपको इन शॉर्ट बता देती हूँ, ये होती हैं एल्जेब्रिक आइडेंटिटीज। हमने 8 पढ़ी हैं अभी तक, ठीक है। तो जिसके अंदर में से लास्ट की जो 3 हैं वो क्यूब वाली हैं, एक जो है वो 3 डिजिट के स्क्वायर वाली है, बाकी 1 2 जो 4 हैं वो क्या है, सारी स्क्वायर वाली स्क्वायर वाली आइडेंटिटीज हैं, ठीक है। अब हमें यहाँ पे चेक करना है कि कौन सी आइडेंटिटी लगेगी। तो सबसे पहले अगर मैं देखूं x plus four x plus ten, यानी कि ये दो टर्म्स हैं, यानी कि इनका स्क्वायर आएगा, तो मुझे स्क्वायर वाली आइडेंटिटी चेक करनी है, है ना। तो यानी कि 1 टू 4 में से मुझे पता चलेगा। तो ये 1 टू 4 किससे मैच कर रहा है, क्या आपको ये फोर्थ आइडेंटिटी जैसा दिख रहा है, x plus a x plus b, x plus four x plus ten वैसे दिख रहा है। तो बस हमारी ये आइडेंटिटी यहाँ पर लग जाएगी। क्या होती है ये identity, x plus a x plus b, जिसको हम लिख सकते हैं x square plus a plus b x plus a b. बस यहाँ पर a क्या है मेरे पास 4 और b क्या है मेरे पास 10। A हो गया मेरे पास 4, b हो गया मेरे पास 10। बस इसके अंदर मैंने ये वैल्यूज पुट कर देनी है। X square plus four plus ten x plus four into ten, तो ये हो गया x square plus fourteen x plus forty, ये आ गया आपका आंसर। तो ये था फर्स्ट पार्ट। सेकेंड पार्ट देखिए, x plus eight x minus ten. अब देखते हैं कौन सी आइडेंटिटी लगेगी।
लगेगी तो अभी भी स्क्वायर वाली ही है ना, क्योंकि टू टर्म्स एक्स स्क्वायर ही आएगा। तो अब यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ पर भी अभी भी यही आइडेंटिटी लगेगी। यहाँ आपने कंफ्यूज नहीं होना कि ये तो माइनस है, ये प्लस है, ठीक है। आपको दिखने में पता तो चल रहा है ना कि x plus a x plus b, तो यहाँ b हम ले सकते हैं माइनस टेन, राइट, और तो कोई फॉर्म नहीं बन पा रही है। और अगर आपको ये लग रहा है ना कि ये वाली है तो ये बिल्कुल गलत लग रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आप देखिए y y y y का मतलब क्या है कि दोनों जो वैल्यूज हैं बिल्कुल सेम होनी चाहिए। यहाँ पर 8 है, यहाँ पर 10 है, सेम वैल्यूज नहीं है। ये ए बी यानी कि ये डिफरेंट वैल्यूज हैं, तो यही आइडेंटिटी हम यहाँ पर दोबारा लगाएंगे। तो सेम आइडेंटिटी लगेगी, बस यहाँ पर ए हो जाएगा हमारा 8 और बी हो जाएगा आपका माइनस टेन। बस वैल्यूज वही पुट कर देंगे हम इसके अंदर, x square plus a plus b यानी कि 8 प्लस बी क्या है माइनस टेन, साथ में x plus a b, a b मतलब ए इंटू बी यानी कि 8 मल्टीप्लाई माइनस टेन। बस इसको अब हम सॉल्व कर लेंगे। ये कितना आ जाएगा, x square eight minus ten minus two x, eight multiply minus ten minus eighty, तो इसको हम लिख सकते हैं x square minus two x minus eighty. तो ये आ गया आपका आंसर। अब देखते हैं थर्ड पार्ट। थर्ड पार्ट को अगर मैं ध्यान से देखूं तो कौन सी आइडेंटिटी लगेगी यहाँ पर। अब अगर इसको मैं ध्यान से देखूं, अब देखें तो क्या आपको यही आइडेंटिटी लग रही है? जी बिल्कुल लग रही है। क्यों? X और x सेम टर्म है, a क्या है 4 और b क्या है 5, और आइडेंटिटी हमें देखने की जरूरत नहीं पड़ी क्योंकि इसी फॉर्म का दिखाई दे रहा था हमको, राइट। अगेन यहाँ पे हम ये नहीं लगाएंगे, क्यों? Y y यानी कि दोनों सेम वैल्यूज होनी चाहिए, बट यहाँ पर क्या है 4 एंड माइनस फाइव है, तो थर्ड वाले में भी यही आइडेंटिटी लगेगी, जिसके अंदर से जो हमारा a होगा वो कितना होगा, हमारा जो a होगा वो क्या होगा 4, और जो b होगा वो क्या होगा माइनस फाइव। एक चीज़ यहाँ पे और ध्यान देने वाली है, यहाँ पर क्या था x plus a x plus b, इसलिए एक्स स्क्वायर आ गया। तो यहाँ x क्या है, यहाँ पर x है आपका थ्री एक्स, तो फर्स्ट में और सेकंड में x x था तो हमने सीधा ये लिख दिया। यहाँ x क्या है आपका थ्री एक्स है, तो यहाँ आइडेंटिटी अगर हम जब लगाएंगे x square plus a plus b x plus a b, ये जब हम आइडेंटिटी लगाएंगे तो कैसे सॉल्व करेंगे इसको, एक्स स्क्वायर की जगह पे क्या आएगा थ्री एक्स का square, a plus b, a कितना है 4, बी कितना है माइनस फाइव, साथ में x, x क्या है यस थ्री एक्स, Plus a b, a b again four multiply minus five. इसको सॉल्व करते हैं, ये क्या आएगा नाइन एक्स स्क्वायर, ये आएगा minus one into three x, ये होगा minus twenty, nine x square minus three x minus twenty, ये आ गया आपका आंसर। चलिए करते हैं इसका फोर्थ पार्ट। तो अब इसका फोर्थ पार्ट क्या कहता है, y square plus three by two, y square minus three by two. चलिए चेक करते हैं आइडेंटिटीज। तो आइडेंटिटीज में अगर मैं चेक करूं तो क्या ये इस फॉर्म का लग रहा है अभी तक जो हम आइडेंटिटी लगाते आ रहे हैं? जी नहीं, ये इस फॉर्म का नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ए और बी का मतलब है डिफरेंट डिजिट्स, बट यहाँ पर ये जो दोनों हैं वो क्या है, सेम डिजिट्स हैं, है ना। तो सेम डिजिट्स वाली कौन सी आइडेंटिटी है? जी हाँ, मुझे ये दिखाई दे रही है, यस, इसी के तो मैं बात कर रही थी। क्या है ये? X plus y, x plus y, x minus y, x minus y, दिख रहा है आपको? बिल्कुल वही है। बस यहाँ x की वैल्यू क्या है, वाई स्क्वायर, और y की वैल्यू क्या है, थ्री बाई टू, राइट। और तो आपको कोई ऐसे नहीं दिख रही है, और कोई दिख रही है आपको ऐसी कि इसका होल स्क्वायर बन रहा हो? जी नहीं। तो हम क्या लगाएंगे यहाँ पर, यहाँ आइडेंटिटी लगाएंगे x square minus y square, ये किसके इक्वल होता है, x plus y and x minus y. तो ये हो गया x, x क्या मिल रहा है आपको, वाई स्क्वायर, और y को देखा जाए तो दोनों में क्या है, थ्री बाई टू। अब हम इसको किसके इक्वल लिख देंगे, ये किसके इक्वल होता है, x square minus y square के इक्वल होता है। तो x की वैल्यू पुट करिए, जो है वाई स्क्वायर का स्क्वायर है तो इसका भी क्या हो जाएगा, square, minus y square, y कितना है, थ्री बाई टू का स्क्वायर, तो ये क्या हो जाएगा, टू टू ज़ा फोर माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन, टू का स्क्वायर फोर। तो ये आ गया आपका आंसर। तो ध्यान देना है कि किस तरीके से आइडेंटिटी लगानी है। अगर सेम सेम डिजिट्स हैं दोनों तरफ तो ये वाली लगेगी, डिफरेंट डिजिट्स हैं तो आपकी x plus a x minus b y लगेगी। यहाँ देखा जाए तो यहाँ पर क्या है, बिल्कुल सेम सेम दिखा रहा है, three three two x two x minus plus, यही लग रही है आपको आइडेंटिटी। वही x minus y x plus y किसके equal, x square minus y square के इक्वल। यहाँ पर x क्या है अब, यहाँ x है आपका थ्री और y क्या है आपका टू एक्स, दोनों में देख रहे हो आप टू एक्स। तो क्या लिखेंगे हम इसको, x square minus y square के इक्वल लिखेंगे। तो x कितना हो गया यहाँ पर थ्री, यानी कि थ्री का स्क्वायर माइनस वाई कितना हो गया टू एक्स, टू एक्स का square, nine minus four x square, ये आ गया आपका आंसर।
तो ये था क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। चलिए करते हैं question number second. Question number second क्या कहता है, evaluate the following products without multiplying directly. हमने इनको इवेल्युएट करना है, यानी कि इनकी वैल्यू फाइंड करनी है और इनको डायरेक्ट मल्टीप्लाई नहीं करना कि 103 को आप मल्टीप्लाई करोगे 107 से। तो आप खुद सोचिए, जब इतनी बड़ी डिजिट्स को आप मल्टीप्लाई करने लगोगे तो 10 मिनट या 5 से लेकर 10 मिनट तक आपके कहीं नहीं गए, है ना। और अगर सेम क्वेश्चन आपका ऐसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आ जाता है, जैसे कि एनटीएससी के अंदर आ जाता है, तो आप वहाँ क्या करेंगे, वहाँ पर हम लगाएंगे आइडेंटिटीज़। कैसे लगाएंगे, ध्यान से देखिए। क्या 103 को मैं 100 प्लस 3 लिख सकती हूँ? मल्टीप्लाई है तो मल्टीप्लाई या ब्रैकेट एक ही बात है। फिर 107 को 100 प्लस 7 लिख सकती हूँ? जी हाँ, लिख सकते हैं। अब कई बच्चे को बोलते हैं कि मैम हम हमेशा 100 ही क्यों लेते हैं, हम इसको 110 माइनस सेवन भी तो लिख सकते थे, इसको 110 माइनस थ्री भी तो लिख सकते थे, है ना। तो अब आप मेरे को ये बताइए, 100 का स्क्वायर करना ईजी है या 110 का स्क्वायर करना ईजी है? तो इसीलिए हम क्या करते हैं, 100 टर्म्स लेते हैं या 1000 वाली टर्म्स लेते हैं, इस तरीके से हम चलते हैं, राइट। तो अब क्या करेंगे, अब हम इस पे लगाएंगे सूटेबल आइडेंटिटी। कैसी आइडेंटिटी, एक बार दोबारा देख लेते हैं आइडेंटिटी वाला टेबल किसके साथ मैच कर रहा है ये। फर्स्ट नहीं, सेकंड नहीं, थर्ड नहीं, A X plus A X plus B, वही फोर्थ आइडेंटिटी आ रही है हमारी काम, बिल्कुल वही काम आएगी हमारे। क्या लगाएंगे हम, X plus A X plus B, ये वाली आइडेंटिटी। तो ये आइडेंटिटी मैंने लिख दी यहाँ पर। अब यहाँ पर x क्या है, 100 है, a क्या है, 3 है, b क्या है, 7 है। बस हमने अब इसकी वैल्यूज पुट कर देनी है। 100 का स्क्वायर यानी कि x का स्क्वायर, a plus B यानी कि 3 plus seven into X, X मतलब कि 100 प्लस ए बी यानी कि 3 मल्टीप्लाई 7। तो ये क्या हो गया, 2 जीरोस का स्क्वायर है तो 4 जीरोस आ जाएंगी। 3 plus seven ten into hundred plus three multiply seven is twenty one. ये हो गया 10,000, ये हो गया 1000, ये हो गया 21। इसको जब आप प्लस करोगे तो ये आ जाएगा 2 1 0 1 1। ये आ गया आपका आंसर, सिंपल। अभी तो मैंने आपको समझाया इसीलिए टाइम लग गया, अदरवाइज अगर आप जब प्रैक्टिस में आ जाओगे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको 2 मिनट ही मैक्सिमम लगेंगे। तो देखिए आपका कितना जो है टाइम सेव हो जाएगा एग्जाम में, है ना। बिल्कुल, बस अब इसको भी हम ऐसे ही करेंगे। कैसे करेंगे, 95 किसके पास है, 100 के पास है, तो 100 में से अगर मैं 5 माइनस कर दूं तो 95, एंड 100 में से 4 माइनस कर दूं तो भी 96, ठीक है। अब यहाँ कंफ्यूज नहीं होना, हम कहेंगे यहाँ तो x plus A x plus B लग रहा था, यहाँ पर क्या है, ये तो माइनस माइनस है, कोई दिक्कत नहीं अगर माइनस है, हम आइडेंटिटी फिर भी यही लगाएंगे। बस क्या हो जाएगा, a और b की वैल्यू डिफरेंट हो जाएगी, ठीक है। देखिए कैसे, x क्या आ रहा है, 100 100, प्लस ए होता है, है ना। तो यहाँ पर ए क्या आ रहा है, माइनस फाइव आ रहा है। बस ये चीज़ ध्यान देनी है आपने। बी क्या होता है, यहाँ प्लस बी होता है, बी क्या आ रहा है यहाँ पे, माइनस फोर आ रहा है। बस बाकी सेम आइडेंटिटी क्या होती है, x square plus a plus b x plus a b. इसके अंदर क्या कर देंगे, अब हम वैल्यूज पुट कर देंगे। एक्स स्क्वायर यानी कि हंड्रेड का square, a plus b, a कितना है माइनस फाइव, बी कितना है माइनस फोर, इंटू एक्स कितना है hundred, plus a b, a again minus five minus four. Solve कर लेते हैं इसको। ये हो गया ten thousand minus nine multiply hundred minus nine hundred, ये हो गया माइनस माइनस प्लस फाइव फोर सा ट्वेंटी। बस इसको सॉल्व कर लेते हैं। अब सॉल्व करके आ जाएगा ये nine one two zero. This is your answer. Similarly इसको अगर अब हम देखें तो ये किसके पास है, अगेन हंड्रेड के पास है, ये भी हंड्रेड के पास है। इसको क्या लिखूंगी मैं, हंड्रेड प्लस फोर, इसको क्या लिखेंगे हम, hundred minus four. Again identity change करने की ज़रूरत ही नहीं है, हम यही आइडेंटिटी लगाएंगे, a plus b, a x plus a, x plus b. X क्या होगा यहाँ पर, अगेन हंड्रेड, ए क्या होगा फोर, एंड बी कितना हो जाएगा माइनस फोर। बस साइन का ध्यान देना है अपनी आइडेंटिटी आपकी यही लगेगी। क्या लिखेंगे हम इसको, x square plus a plus b x plus a into b. Values put कर देते हैं यहाँ पर। एक्स स्क्वायर कितना है, हंड्रेड का square plus a plus b, a कितना है four minus four into x कितना है hundred plus four into minus four, तो ये कितना हो जाएगा टेन थाउजेंड। अब देखिए यहाँ पर फोर माइनस फोर जीरो, तो zero multiply hundred is again zero, तो जीरो को आप किसी भी चीज़ से मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा तो आपका जीरो ही। Four multiply minus four is minus sixteen, तो टेन थाउजेंड में से जब मैं सिक्सटीन माइनस करूंगी तो कितना आएगा nine nine eight four. So this is your answer. ये था क्वेश्चन नंबर सेकेंड। चलिए करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड। तो क्वेश्चन थर्ड क्या कहता है, factorise the following using appropriate identities. अब हमने इसको फैक्टराइज करना है यूजिंग आइडेंटिटीज। तो सबसे पहला देखते हैं और चेक करते हैं कि इसके अंदर कौन सी आइडेंटिटी लगेगी। तो स्टार्ट करते हैं इसमें। तो अगर मैं इसको फर्स्ट वाली से ही कंपेयर करने के लिए देखूं तो क्या आ रहा है मेरे पास, क्या ये इसके जैसा दिख रहा है, square plus x y y square, है ना, इसके जैसा ही दिख रहा है। बाकी के अंदर मैं देखूं, बाकी में देखूं तो यहाँ पे माइनस है, यहाँ प्लस है, ये भी नहीं बन रहा, ये भी नहीं, ऐसा कुछ नहीं बन रहा है ना। तो क्या बन रहा है मेरे पास, फर्स्ट इक्वेशन बन रही है x square plus two x y plus y square, जो किसके इक्वल होता है, एक्स प्लस वाई के होल स्क्वायर के इक्वल होता है। तो ये हो गया x square plus two x y plus y square किसके इक्वल है, x प्लस वाई के होल स्क्वायर के इक्वल है। यानी कि अब मुझे क्या करना है, इस पूरी टर्म को इस फॉर्म में लेकर आना है, मतलब मुझे सिर्फ x और y की वैल्यू निकालनी है, है ना। तो यहाँ से अगर मैं x और y की वैल्यू निकालने की कोशिश करूँ तो ये x स्क्वायर है, यहाँ ये किसके इक्वल आ रहा है, नाइन एक्स स्क्वायर के इक्वल आ रहा है, एंड वाई स्क्वायर किसके इक्वल आ रहा है, वाई स्क्वायर के इक्वल आ रहा है। बट मुझे इसको इस फॉर्म में लिखने के लिए मुझे स्क्वायर की वैल्यू नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ x की और y की वैल्यू चाहिए, है ना। तो यहाँ से x की वैल्यू निकाल सकते हैं, कैसे, दोनों तरफ रूट ले लो। जब दोनों तरफ रूट लेंगे तो x स्क्वायर का x बन जाएगा और यहाँ रूट लेंगे तो ये क्या हो जाएगा, नाइन एक्स स्क्वायर। तो ये क्या है, नाइन का रूट क्या होता है, थ्री, एक्स स्क्वायर का रूट एक्स। तो मेरे पास x की वैल्यू क्या आ गई, थ्री एक्स। तो यहाँ मैं पुट करूँगी थ्री एक्स। सिमिलरली यहाँ से मुझे y की वैल्यू निकालनी है तो दोनों तरफ स्क्वायर रूट, ये भी y हो जाएगा और ये भी y हो जाएगा। Y की वैल्यू आ गई मेरे पास y। अब इसको मैं कैसे लिखूंगी, x की जगह पर लिखना है मुझे थ्री एक्स, y की जगह पर क्या वैल्यू आई है, y आई है, whole square is equal to, अगर होल स्क्वायर है तो मैं इसको दो बार लिख सकती हूँ, तो मैंने इसको लिख दिया दो बार, बस ये आ गया मेरे पास, इसका फैक्टर्स आ गए, सिंपल, राइट। ऐसे ही सेकंड अगर क्वेश्चन मैं देखूं और इसमें आइडेंटिटी देखूं क्या लगेगी, फर्स्ट वाली तो नहीं लगेगी क्योंकि यहाँ पे माइनस आ रहा है, है ना। सेकंड वाली को अगर मैं ध्यान से देखूं तो square square minus two x y minus y y square भी स्क्वायर नहीं है यहाँ पे, है ना, यहाँ तो वाई स्क्वायर है, यहाँ स्क्वायर नहीं है। लेकिन क्या वन का स्क्वायर वन ही तो होता है, है ना। चाहे उसको वन का स्क्वायर लिखो चाहे वन लिखो, बात तो एक ही है। यानी कि मुझे पता चल गया ये आइडेंटिटी लगेगी, बाकी और नहीं लग सकती। क्यों नहीं लग सकती, ये इस फॉर्म में तो नहीं है ना, इस फॉर्म में है, ये इसी फॉर्म में ही है। तो यानी कि यहाँ कौन सी आइडेंटिटी लगेगी, ये वाली, x square minus two x y plus y square, जो किसके इक्वल है, एक्स माइनस वाई के होल स्क्वायर के इक्वल है। अब मुझे क्या करना है, अब मुझे x और y की वैल्यू निकालनी है। कैसे, एक्स स्क्वायर को कंपेयर करूंगी फर्स्ट इक्वेशन, फर्स्ट वाली टर्म के साथ, जो हो जाएगा एक्स स्क्वायर आ जाएगा फोर वाई स्क्वायर, है ना। और y, y चाहिए मुझे, y को अगर मैं कंपेयर करूंगी, वाई स्क्वायर को कंपेयर करूंगी, वो हो जाएगा वन के इक्वल, है ना। अब मुझे यहाँ x की वैल्यू चाहिए, एक्स स्क्वायर की वैल्यू नहीं चाहिए, तो मैं क्या करूँगी, दोनों तरफ रूट्स लगाऊंगी। जब रूट्स लगाऊंगी तो ये स्क्वायर तो हट जाएगा, x आ जाएगा, यहाँ क्या आ जाएगा, फोर वाई स्क्वायर का रूट।
जब ये रूट से बाहर आएगा, फोर का root two, y square, square और रूट कैंसिल, क्या बच गया y, यानी कि x की वैल्यू क्या आ गई मेरे पास टू वाई, यानी कि यहाँ मैं पुट करूंगी टू वाई। और y की वैल्यू चेक करूं तो y का स्क्वायर है, इसकी तरफ रूट y, और वन का रूट अगेन क्या होता है वन, तो y की वैल्यू आ गई मेरे पास वन। बस अब हमने इसके अंदर वैल्यूज पुट कर देनी है, x की जगह पर two y and minus y की जगह पर माइनस वन का स्क्वायर, दो बार है स्क्वायर है तो दो बार लिख देते हैं इसको, ये आ गया आपका आंसर। ऐसे ही थर्ड करते हैं। थर्ड के लिए अगर मैं आइडेंटिटी देखूं, फर्स्ट वाली नहीं, सेकंड वाली भी नहीं, थर्ड, थर्ड वाली ध्यान से देखिए, x square minus y square दिख रहा है आपको, x square minus y square कुछ इस तरीके से दिख रहा है, बिल्कुल दिख रहा है। तो हम यहाँ लगाएंगे third identity, that is x square minus y square, जो किसके इक्वल है, x plus y and x minus y के इक्वल है। इस तरीके से हमने इसकी वैल्यू निकालनी है, ठीक है। चलिए अब निकालते हैं। मुझे चाहिए x और y की वैल्यू चाहिए, है ना, तो मैं फर्स्ट को अगर कंपेयर करती हूँ, x square को x square से कंपेयर करती हूँ, ये आ जाएगा, बट मुझे चाहिए x की वैल्यू, है ना, तो दोनों तरफ रूट लग जाएगा, x आ जाएगा x के इक्वल। सिमिलरली y, y की वैल्यू अगर मुझे निकालनी है तो ये वाला किसके इक्वल है, y स्क्वायर बाय हंड्रेड के इक्वल है, लेकिन मुझे तो y की वैल्यू निकालनी है, तो दोनों तरफ क्या लग जाएगा, रूट लग जाएगा, तो ये आ जाएगा y, और जब इसके ऊपर रूट लगेगा तो क्या आएगा, स्क्वायर से रूट कैंसिल, ये तो y आ गया, एंड हंड्रेड का स्क्वायर रूट कितना होता है, यस टेन होता है। अब आपको ये कैसे आया, देखिए हंड्रेड का अगर मैं स्क्वायर रूट बनाती हूँ टेन टेन, तो जब दो पेयर बन जाते हैं वो रूट से बाहर आ जाते हैं, तो ये हंड्रेड का जो स्क्वायर रूट होता है वो होता है टेन, ठीक है। तो मेरे को x की भी वैल्यू मिल गई, मुझे y की भी वैल्यू मिल गई, मुझे इसके अंदर वैल्यूज पुट कर देनी है, x plus y, x minus y, तो x plus y and x minus y, ये आ गया मेरा आंसर। चलिए करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ। तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्या कहता है, expand each of the following using suitable identities. यहाँ पर भी हमने आइडेंटिटीज लगानी, कोई बात नहीं, कंपेयर करते हैं कौन सी आइडेंटिटी लगेगी। तो जब मैं कंपेयर करूँगी मुझे क्या मिल रहा है, तीन टर्म्स का स्क्वायर है, है ना, ये तो दो टर्म्स की बात हो रही है, दो टर्म्स हैं, दो टर्म्स, अरे ये रहा, है ना। फिफ्थ आइडेंटिटी देखिए ध्यान से, थ्री टर्म्स का स्क्वायर, इसी तरीके से दिख रहा है आपको, बस यही फॉर्मूला हमने लगा देना है। तो ये कौन सा फॉर्मूला था, रिवाइज करते हैं, कैसे रिवाइज करते हैं इसको, x plus y plus z का होल स्क्वायर क्या होता है, x square y square z square plus two, पहली दो terms x y plus two, last वाली two terms y z plus two, first और लास्ट टर्म। ये इतना बड़ा फॉर्मूला देखो कितना इजीली हमने लर्न कर लिया इसको, है ना। अब क्या करना है मेरे को, अब मुझे एक्स वाई जेड की वैल्यूज निकालनी है। Trim this line. अब क्या करना है मुझे, मुझे इसको एक्सपेंड करना है इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग, है ना। एक्सपेंड का मतलब होता है इसको फैला के लिखो, है ना। यहाँ पर x क्या है, x है, y क्या है, टू वाई है, z क्या है, फोर जेड है। मैं एक बार लिख देती हूँ, x x आ रहा है, y मेरा टू वाई आ रहा है, z मेरा फोर जेड है। बस इसको मैंने इस फॉर्म में एक्सपेंड करना है। X square x square, y square यानी कि टू वाई का स्क्वायर, जेड स्क्वायर यानी कि फोर जेड का square, plus two x and y यानी कि two y, plus two y यानी कि टू वाई, जेड यानी कि four z, plus two x and z यानी कि फोर जेड। इसको ओपन कर देते हैं। X square four y square आ जाएगा, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन जेड स्क्वायर आ जाएगा, टू टू ज़ा फोर एक्स वाई, टू टू ज़ा फोर, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन वाई जेड, टू फोर ज़ा एट एक्स जेड। बस ये आपका आंसर आ गया। आपने क्या करना है, बस आइडेंटिटी को पहचानना है और उसके अकॉर्डिंग उसको एक्सपेंड कर देना है, ठीक है। ऐसे ही सेकंड देखिए, ये भी आपको इसी फॉर्म की दिख रही है, तीन जो टर्म्स हैं उनका स्क्वायर है। यहाँ ये चीज़ ध्यान नहीं देनी है आपने कि माइनस है, ये तो हम एक्स वाई जेड की वैल्यू लिख सकते हैं, लगेगी आइडेंटिटी यही। चलिए इसकी एक्स वाई जेड वैल्यू निकालते हैं। एक्स क्या है, टू एक्स, वाई क्या है, माइनस वाई है, और जेड क्या है, जेड ही है, ठीक है। बस ये वैल्यूज अब हम इस आइडेंटिटी में पुट कर देंगे। चलिए शुरू करते हैं। एक्स स्क्वायर यानी कि टू एक्स का स्क्वायर, वाई स्क्वायर यानी कि माइनस वाई का square, z square plus two x यानी कि टू एक्स, वाई यानी कि माइनस वाई, प्लस टू वाई यानी कि माइनस वाई, जेड यानी कि z, plus two first term and last term. इसको ओपन करते हैं, टू का square four x square minus का square plus y square z square as it is, two two ज़ा फोर, ठीक है, माइनस वाई है तो माइनस आगे आ जाएगा, एक्स वाई, प्लस माइनस क्या होता है, माइनस होता है, राइट। सिमिलरली नेक्स्ट में क्या आ जाएगा, माइनस वाई है तो माइनस आगे two y z, plus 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 two two ज़ा फोर एक्स जेड। बस ये आपने एक्सपेंड कर लिया, सेकेंड पार्ट हो गया। चलिए करते हैं थर्ड पार्ट।
थर्ड पार्ट में भी, फोर्थ पार्ट में भी यही आप देख रहे हो कि थ्री टर्म्स का स्क्वायर है, बस वही आपने क्या लगेगी, यही आइडेंटिटी लगेगी, x plus y plus z का होल स्क्वायर आइडेंटिटी लगेगी। एक्स वाई जेड पहचानना है और उसके अकॉर्डिंग उसको एक्सपेंड कर देना है। मैं यहाँ पे एक बार आइडेंटिटी लिख देती हूँ। तो मैंने यहाँ आइडेंटिटी लिख दी है, आई होप आपको लर्न हो चुकी होगी अब तक। अब हमने क्या निकालना है, एक्स वाई जेड की वैल्यू निकालनी है। एक्स क्या है यहाँ पर, yes two x minus two x है। वाई क्या है, सेकेंड टर्म क्या है, थ्री वाई है। जेड क्या है, टू जेड है। बस यही वैल्यूज हमने इस आइडेंटिटी में पुट कर देते हैं। एक्स का स्क्वायर यानी कि माइनस टू एक्स का स्क्वायर, वाई का स्क्वायर यानी कि थ्री वाई का स्क्वायर, जेड का स्क्वायर यानी कि टू जेड का square, plus two first second term x y है तो एक्स वाई की वैल्यू पुट करो, वाई जेड है तो वाई जेड की वैल्यूज पुट करो, एक्स जेड है तो एक्स और जेड की वैल्यूज पुट करो। अब इसको सॉल्व कर देते हैं। तो माइनस का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर फोर, एक्स का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर नाइन वाई स्क्वायर, टू का स्क्वायर फोर, साथ में z square, plus minus minus two two ज़ा फोर एंड फोर थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, एक्स एंड वाई साथ में लगेगा, प्लस थ्री टू ज़ा six, six multiply two twelve y z, plus minus minus two two ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट एक्स जेड। बस ये आपका आंसर आ गया। सिमिलरली फोर्थ पार्ट चेक करते हैं। फोर्थ पार्ट के लिए वही तीन टर्म्स का स्क्वायर है, यही आइडेंटिटी लगेगी। एक्स वाई जेड निकालते हैं। एक्स क्या है, फर्स्ट टर्म क्या है, three a, y second term क्या है, minus seven b, and z last term क्या है, माइनस सी। यहाँ पे माइनस जो साइन होते हैं ये कंसीडर करना जरूरी होता है, राइट। बस अब हमने इसके अंदर वैल्यूज पुट कर देते हैं। क्या आएगा, एक्स का स्क्वायर यानी कि एक्स की वैल्यू पुट करो, थ्री ए का स्क्वायर, वाई स्क्वायर यानी कि माइनस सेवन बी का स्क्वायर, जेड स्क्वायर यानी कि माइनस सी का स्क्वायर, प्लस टू एक्स की वैल्यू वाई की वैल्यू, प्लस टू वाई की वैल्यू जेड की वैल्यू, प्लस टू एक्स की वैल्यू एंड जेड की वैल्यू। सॉल्व कर देते हैं इसको। थ्री का square nine a square, minus minus plus seven का स्क्वायर फोर्टी नाइन बी का square, minus minus plus C का square, plus minus minus and three two ज़ा सिक्स एंड सिक्स मल्टीप्लाई सेवन forty two a b.
माइनस माइनस प्लस हो गया, ये दो बार माइनस है तो हो जाएगा प्लस, टू सेवन ज़ा fourteen B C, plus minus minus three to ज़ा सिक्स ए सी। ये आ गया आपका आंसर। यहाँ एक गड़बड़ हुई है, ये हो गया टू टू ज़ा फोर एंड फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व आएगा यहाँ पे, माइनस का ट्वेल्व एक्स वाई। चलिए करते हैं इसका फिफ्थ पार्ट। तो फिफ्थ पार्ट अगेन थ्री टर्म्स का स्क्वायर है तो यही आइडेंटिटी लगेगी, बस हम एक्स वाई जेड पहचान लेते हैं। एक्स क्या है, फर्स्ट टर्म क्या है माइनस टू एक्स, वाई क्या है second term five Y, Z क्या है third term minus three Z. इसके अंदर अब हम वैल्यूज पुट कर देंगे। एक्स का स्क्वायर यानी कि माइनस टू एक्स का स्क्वायर, वाई का स्क्वायर यानी कि फाइव वाई का स्क्वायर, जेड का स्क्वायर माइनस का थ्री जेड का square plus two x Y यानी कि minus two x and five y plus two y and z की value plus two x and z की वैल्यू। इसको सॉल्व करते हैं। माइनस का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर फोर एक्स स्क्वायर, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव साथ में वाई स्क्वायर, माइनस का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर नाइन साथ में z square, plus minus minus two to ज़ा फोर एंड फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी साथ में x y, plus minus minus two five ज़ा टेन, टेन मल्टीप्लाई थ्री थर्टी वाई जेड, माइनस माइनस प्लस टू टू ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व एंड साथ में एक्स जेड। ये आ गया आपका आंसर। सेम इसके अंदर भी थ्री डिजिट्स हैं और उसका स्क्वायर है, एक्स वाई जेड पहचानते हैं। एक्स यानी कि फर्स्ट टर्म वन बाय फोर ए, वाई यानी कि second term minus one by two B, Z यानी कि third term that is one. अब इसके अंदर पुट कर देंगे हम एक्स का स्क्वायर यानी कि वन बाय फोर ए का स्क्वायर, वाई स्क्वायर यानी कि minus one by two B का स्क्वायर, जेड स्क्वायर यानी कि वन का स्क्वायर। आगे चलिए two x y one by four a and minus one by two b plus two y z minus one by two b and one plus two x and z one by four a and one. इसको सॉल्व करते हैं। वन का स्क्वायर वन, ए का स्क्वायर ए, ए का स्क्वायर ए स्क्वायर, फोर का square sixteen, minus minus plus B का स्क्वायर टू का स्क्वायर फोर, वन का स्क्वायर वन। अब यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, ये मल्टीप्लाई का है तो टू से टू क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, और ये माइनस क्या आ जाएगा बाहर, वन बाय फोर साथ में ए इंटू बी।
नेक्स्ट में देखिए इस टर्म में ये दोनों मल्टीप्लाई किए हैं तो टू से टू कैंसिल हो जाएगा, माइनस बाहर b multiply one is b. Next में देखिए मल्टीप्लाई का है, ये इससे कैंसिल होकर टू आ जाएगा, तो ये आ जाएगा प्लस का one by two a multiply one is a. तो ये आ गया आपका आंसर। तो चलिए करते हैं अब क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। अब क्वेश्चन नंबर फिफ्थ क्या कहता है, हमें करना है फैक्टराइज इसको देखकर, ठीक है। तो कोई बात नहीं, हम आइडेंटिटी देखते हैं कि कौन सी आइडेंटिटी लग सकती है यहाँ पर, किसके साथ ये मैच कर रहा है। ये फर्स्ट के साथ नहीं है, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, इतनी ये तो छोटी छोटी है, तो इतनी लंबी आइडेंटिटी है ये। अरे ये रही, देखो x square y square z square plus two x y y z and z x आ गई हमारे पास, यानी कि ये आइडेंटिटी हमें यूज़ करनी है अब यहाँ पर। चलिए यूज़ करते हैं, क्या आइडेंटिटी होती है इसकी, x plus y plus z का होल स्क्वायर कैसे लिखते हैं, x square y square z square plus two x y plus two last वाली two terms plus two first और लास्ट, ये लिखते हैं, ठीक है। अब मेरे को क्या करना है, इस पूरी को, ये पूरी की पूरी इस फॉर्म में तो है ही, है ना, मुझे इस पूरी को इस फॉर्म में लेकर आना है, यानी कि मुझे चाहिए x, y और z की वैल्यू चाहिए, ठीक है। तो फर्स्ट जो x स्क्वायर है तो ये किसके इक्वल है, फोर एक्स स्क्वायर के इक्वल है, तो x स्क्वायर आ गया फोर एक्स स्क्वायर के इक्वल। वाई स्क्वायर किसके इक्वल है, नाइन वाई स्क्वायर के इक्वल है। सिमिलरली z स्क्वायर किसके इक्वल है, सिक्सटीन जेड स्क्वायर के इक्वल है, है ना। पहले इतना काम करते हैं, मुझे चाहिए x, y और z चाहिए। यहाँ से तो मेरे पास x स्क्वायर आ रहा है, अगर मैं यहाँ से x की वैल्यू निकाल लूँ, कैसे निकलेगी, दोनों तरफ रूट ले लेंगे। जब दोनों तरफ रूट लेंगे तो ये हो जाएगा x, यहाँ क्या हो जाएगा, फोर का रूट क्या होता है टू, एक्स स्क्वायर का रूट क्या होता है x। सिमिलरली स्क्वायर नहीं चाहिए मेरे को, y चाहिए, तो y के लिए दोनों तरफ मैं रूट ले लूँगी, तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी, नाइन का रूट थ्री, वाई स्क्वायर का root y। Similarly z square नहीं चाहिए, z चाहिए, तो दोनों तरफ रूट आ जाएगा, z की वैल्यू आ जाएगी सिक्सटीन का रूट होता है four, z square is z, ठीक है। x y z आ गया मेरे पास। आगे चलते हैं, इसको कंपेयर करते हैं, बट यहाँ पर देखें ये तो प्लस में है और ये दोनों टर्म्स जो है ना वो माइनस में, जबकि ये दोनों प्लस में है। यहाँ से आपको एक चीज ध्यान देनी है, इन दोनों टर्म्स के अंदर क्या चीज कॉमन है, z कॉमन है दोनों में, है ना। जो टर्म दोनों में कॉमन होती है उसी के आगे हम क्या लगा देते हैं, माइनस लगा देते हैं, यानी कि अब z जो मिलेगा मेरे को वो होगा माइनस फोर जेड होगा। इस चीज को दोबारा ध्यान से देखिए, इसका मतलब क्या है, यहाँ दो टर्म्स में क्या लगा हुआ है, माइनस लगा हुआ है, यानी कि या तो y की वैल्यू माइनस में होगी या z की वैल्यू माइनस में होगी। यहाँ क्या मतलब है, या तो x की वैल्यू माइनस में होगी या z की वैल्यू माइनस में होगी। दोनों टर्म्स कह रही हैं कि पॉसिबिलिटी है z z, दोनों टर्म्स बोल रही हैं z, तो यानी कि डेफिनेटली z के आगे ही माइनस है। क्यों? क्योंकि जहां पर x y है वहां पर तो प्लस है, ठीक है। तो दोनों माइनस टर्म्स के आगे z कॉमन है, जिसकी वजह से हम यहाँ z की वैल्यू लगाएंगे माइनस फोर। अब ये वैल्यूज इसके अंदर पुट करते हैं, x की जगह पर टू एक्स, y की जगह पर थ्री वाई, z की जगह पर माइनस फोर जेड का होल स्क्वायर। अभी टू टाइम्स है, स्क्वायर है तो टू टाइम्स लिख देंगे इसको, two x plus three y minus four z, two x plus three y minus four z. तो ये हमने कर दिया इसको फैक्टराइज। सिमिलरली इसका सेकंड पार्ट देखते हैं। सेकंड पार्ट भी वही लग रहा है, x square y square z square x y y z, तो यही आइडेंटिटी लगेगी हमारी। जी हाँ बिल्कुल। हम क्या करेंगे, एक्स वाई जेड की वैल्यू निकालते हैं, है ना। तो एक्स किसके इक्वल होगा, एक्स स्क्वायर को कंपेयर करेंगे तो वो किसके इक्वल आ रहा है, टू एक्स स्क्वायर के इक्वल आ रहा है। वाई स्क्वायर को कंपेयर करेंगे तो वाई स्क्वायर के इक्वल आ रहा है। जेड स्क्वायर को कंपेयर करेंगे तो वो एट जेड स्क्वायर के इक्वल आ रहा है, है ना। यही पहली तीन टर्म्स। लेकिन मेरे को चाहिए क्या, x चाहिए, तो दोनों तरफ क्या लग जाएगा, रूट लग जाएगा। तो एक्स स्क्वायर का root x, root two, two के ऊपर रूट लगा हुआ है तो इसका तो रूट टू ही रहेगा ना, है ना। और एक्स स्क्वायर का root is x. Similarly y square नहीं चाहिए, y चाहिए, तो दोनों तरफ रूट, y की वैल्यू आ गई y। सिमिलरली z स्क्वायर नहीं चाहिए, z चाहिए, तो दोनों तरफ लगा देंगे रूट, ये हो जाएगा z is equal to eight का जो रूट होता है वो क्या होता है, ध्यान से देखिए, एट का रूट फैक्टर्स बनाओ, टू फोर टू टू, जिनका पेयर बन गया वो बाहर, जिनका पेयर नहीं बना वो रूट के अंदर। तो जिसका पेयर बन गया यानी कि टू जो होगा वो रूट के बाहर आ जाएगा, जिसका पेयर नहीं बना वो रूट के अंदर। तो एट का रूट क्या बना, टू रूट टू, जेड का स्क्वायर का रूट इज जेड। तो ये तीनों वैल्यूज आ गई, आ गई। बस अब हमने आगे क्या करना है, आगे हमने देखना है सबके आगे माइनस का, सबके आगे प्लस का साइन नहीं है, दो डिजिट्स के आगे माइनस का साइन भी है। अब क्या करेंगे, दोनों डिजिट के अंदर देखेंगे कि कौन सी चीज कॉमन है। दोनों में x और x कॉमन है, है ना। देखो यहाँ y है, यहाँ z है, और जहाँ yz है वहां तो प्लस है, यहाँ x है यहाँ x है, यानी कि डेफिनेटली जो x है हमारा वो माइनस का है। बस हमें तीनों चीजें मिल गई। हमने क्या करना है, इसके अंदर पुट कर देना है x plus y plus z का होल स्क्वायर। तो x क्या है, minus root two x plus y plus z का होल स्क्वायर, जिसको हम टू टाइम्स लिख देंगे।
ये हमने फैक्टराइज कर लिया। ये था क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। चलिए करते हैं question number six. Question number six क्या कहता है, write the following cubes in expanded form. इसको हमने एक्सपेंड करना है, ठीक है। कैसे एक्सपेंड करेंगे, आइडेंटिटी से एक्सपेंड करेंगे। चलिए देखते हैं कौन सी आइडेंटिटी लगेगी इसके अंदर। ये तो स्क्वायर वाली है, स्क्वायर वाली है, ये भी स्क्वायर वाली है, ये रही क्यूब वाली, है ना। तो कंपेयर करें कौन सी लगेगी। यहाँ पे x प्लस वाई का क्यूब है, तो यहाँ पर भी तो प्लस है, x प्लस वाई का क्यूब, बस यही आइडेंटिटी लग जाएगी हमारी यहाँ पर। तो मैं ये आइडेंटिटी एक बार लिख देती हूँ यहाँ। तो ये आइडेंटिटी मैंने लिख दी यहाँ पर। बस अब हमने क्या करना है, हमने देखना है x की वैल्यू क्या है। x की वैल्यू यहाँ पर है टू एक्स, यानी कि फर्स्ट टर्म है आपके पास टू एक्स, और y यानी कि सेकंड टर्म क्या है आपके पास वन। अब हमने क्या करना है, इसके अंदर वैल्यूज पुट कर देनी है। x का क्यूब यानी कि टू एक्स का क्यूब, y का क्यूब यानी कि वन का क्यूब प्लस थ्री एक्स यानी कि टू एक्स, y यानी कि one into x plus Y यानी कि टू एक्स प्लस वन। इसको सॉल्व कर लेते हैं। ये हो जाएगा फोर का क्यूब, सॉरी टू का क्यूब, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट एक्स क्यूब, ये क्यूब है, वन का क्यूब इज अगेन वन, ये हो जाएगा थ्री टू ज़ा six x into two x plus one. इसको क्या लिख सकते हैं, again first term as it is, second term as it is. अब सिक्स एक्स को मल्टीप्लाई करेंगे टू एक्स से, क्या हो जाएगा, सिक्स टू ज़ा twelve x into x, x square. फिर सिक्स एक्स को वन से करेंगे क्या हो जाएगा, सिक्स एक्स। तो बस यही आपका क्या आ गया आंसर। तो अब करते हैं सेकेंड पार्ट। सेकेंड पार्ट को अगर मैं कंपेयर करूं तो क्या आ रहा है, क्यूब है, अच्छा क्यूब है, बीच में माइनस है, यहाँ तो प्लस है, कोई बात नहीं, माइनस वाली ढूंढते हैं, ये रही माइनस वाली, बस इसके अंदर भी ये माइनस वाली आइडेंटिटी लग जाएगी। क्या है ये आइडेंटिटी, x माइनस वाई का cube, x cube minus y cube. इस पूरी आइडेंटिटी में क्या लग जाएगा, हर जगह पर माइनस लग जाएगा बस। अब ढूंढते हैं x और y। x यानी कि फर्स्ट टर्म यानी कि टू ए, y यानी कि सेकंड टर्म यानी कि थ्री बी, इसके अंदर पुट कर देते हैं। x का क्यूब यानी कि टू ए का क्यूब माइनस y का क्यूब यानी कि थ्री बी का cube minus three two a three b x minus y यानी कि two a minus three b. Solve करते हैं इसको। टू का क्यूब एट, साथ में ए क्यूब, थ्री का क्यूब थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, साथ में b cube minus three to ज़ा six and six multiply three is eighteen a b, साथ में two a minus three b.
Next first term as it is, second term as it is, यहाँ हो जाएगा एटीन ए बी को हम करेंगे मल्टीप्लाई टू ए से, तो क्या हो जाएगा, बाहर माइनस है तो माइनस एटीन टू ज़ा thirty six, A B into A यानी कि ए का हो जाएगा स्क्वायर साथ में B, minus minus plus eighteen three ज़ा फिफ्टी फोर, ए बी को मल्टीप्लाई करेंगे बी से तो क्या आएगा ए और बी का स्क्वायर। ये आ गया आपके पास आंसर। चलिए करते हैं इसका next part. Again next part में क्या है, प्लस है और साथ में क्यूब है, तो वही फर्स्ट पार्ट वाली आइडेंटिटी लग जाएगी। ये वाली आइडेंटिटी मैं लिख देती हूँ एक बार, x cube y cube plus three x y into x plus y. अब एक्स और वाई की वैल्यू ढूंढ लेते हैं। एक्स यानी कि फर्स्ट टर्म जो कितनी है थ्री बाई टू एक्स है, एंड वाई यानी कि सेकेंड टर्म जो है वन। बस इसके अंदर हम वैल्यू पुट कर देंगे। एक्स का क्यूब यानी कि थ्री बाई टू एक्स का क्यूब, वाई का क्यूब यानी कि वन का cube plus three x into y plus x plus y यानी कि three by two x plus one. Three का क्यूब इज ट्वेंटी सेवन, फोर का क्यूब, टू का क्यूब इज एट, साथ में क्या लग जाएगा एक्स क्यूब, वन का क्यूब इज वन, ये क्या हो जाएगा थ्री थ्री ज़ा नाइन बाई टू साथ में एक्स, एंड सॉरी हाँ गलती से मैंने प्लस लगा दिया, ये क्या है मल्टीप्लाई है, तो ये हो जाएगा three by two x plus one. अब नेक्स्ट में क्या लिखेंगे, first term as it is, second term as it is, third term को क्या करेंगे, इसको इसको मल्टीप्लाई करेंगे, तो दोनों में प्लस है, plus three multiply nine is twenty seven, two multiply two is four, यहाँ पर भी एक्स है यहाँ पर भी एक्स है, ये हो जाएगा एक्स का स्क्वायर। एंड लास्ट टर्म के लिए इसको इससे मल्टीप्लाई कर लिया, अब इसको वन से भी तो करेंगे, तो इसको वन से करेंगे तो क्या आ जाएगा नाइन बाई टू एक्स, ये आ गया आपका आंसर। सिमिलरली फोर्थ में क्या है, माइनस का क्यूब है, तो माइनस का क्यूब की आइडेंटिटी लिख देते हैं यहाँ पर। क्या कहती है माइनस के क्यूब की आइडेंटिटी, कि इसी आइडेंटिटी में हर जगह पर माइनस लगा दो। अब क्या ढूंढना है, एक्स और वाई ढूंढना है। एक्स यानी कि फर्स्ट टर्म जो एक्स ही है, वाई यानी कि सेकंड टर्म जो कितनी है टू बाई थ्री वाई है। बस अब क्या करेंगे हम, इसके अंदर वैल्यूज पुट कर देंगे। एक्स का क्यूब वाई का क्यूब यानी कि टू बाई थ्री वाई का cube minus three x y x minus y यानी कि x minus two by three y, इस तरीके से, ठीक है। आगे चलिए, एक्स का क्यूब minus two का क्यूब इज एट, थ्री का cube is twenty seven y cube minus three को मल्टीप्लाई करना है इससे, तो यहाँ पे देखिए मल्टीप्लाई का है, थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा टू, साथ में एक्स वाई, अंदर क्या है ब्रैकेट के x minus two by three y. Next step, first term as it is, next term as it is, third term के लिए इसको हम इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा माइनस टू एक्स का square, x x two times है, एक्स का स्क्वायर साथ में वाई। नेक्स्ट टर्म इसको अब इससे मल्टीप्लाई करना है तो minus minus plus two two ज़ा फोर डिवाइड बाय थ्री, यहाँ एक्स वाई है यहाँ पे वाई है तो क्या हो जाएगा एक्स वाई का स्क्वायर। ये आ गया आपका आंसर। चलिए करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंथ। तो अब क्वेश्चन नंबर सेवेंथ क्या कहता है, evaluate the following using suitable identities. इसको हमने इवेल्युएट करना है, यानी कि 99 का क्यूब, यानी कि 99 मल्टीप्लाई 99 मल्टीप्लाई 99। अगर हमारे पास आइडेंटिटी नहीं होती तो हम इतनी बड़ी मल्टीप्लिकेशन कैसे करते, है ना। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम आइडेंटिटी यूज करेंगे। कैसे करेंगे, 99 को क्या मैं ऐसे लिख सकती हूँ, 100 में से माइनस वन करके इसका क्यूब। मैंने ऐसा क्यों लिखा है, अगेन मैं 90 प्लस 9 नहीं लिख सकती थी इसको, क्योंकि 90 का क्यूब करना फिर भी मेरे लिए डिफिकल्ट होता, लेकिन 100 का क्यूब करना मेरे लिए बहुत ईजी है, इसलिए हम 100 वाली टर्म्स लेते हैं। सिमिलरली यहाँ अगर मैं बात करूँगी तो यहाँ मैं कैसे लिखूंगी, 100 प्लस 2 लिख दूंगी। यहाँ अगर मैं बात करूँगी, यहाँ क्या लिखूंगी, 1000 में से 2 माइनस कर दूंगी। तो हम मोस्टली क्या प्रेफर करते हैं, या तो 10 लें या 100 लें या 1000 लें। क्यों? क्योंकि इन डिजिट्स का क्यूब स्क्वायर करना बहुत इजी रहता है, राइट। बस ये हमने लिख लिया। अब हम आइडेंटिटी यूज़ करते हैं। कौन सी आइडेंटिटी लगाएं हम, किसके साथ मैच कर रही है? एक तो क्यूब है तो क्यूब ढूंढते हैं, ये रहा क्यूब। ये है माइनस है तो ये माइनस यानी कि सेवन आइडेंटिटी लगेगी, x माइनस वाई का क्यूब लगेगा यहाँ पर। तो x माइनस वाई का क्यूब क्या होता है, x cube minus y cube minus three x y into x minus y. I hope अब तक आप लोगों ने आइडेंटिटीज लर्न कर ली होंगी। अब क्या करना है, x की वैल्यू क्या है, फर्स्ट टर्म क्या है 100, y की वैल्यू क्या है सेकेंड टर्म यानी कि 1, x भी आ गया y भी आ गया, इसके अंदर अब पुट कर देते हैं हम, क्या आएगा x का क्यूब यानी कि 100 का क्यूब माइनस y का क्यूब यानी कि 1 का cube minus three hundred into one hundred minus one. ये हो गया 100 का क्यूब यानी कि 100, 100 का स्क्वायर, 100 का क्यूब यानी कि 1 के साथ 6 जीरोस लग जाएंगे यानी कि 10 लाख हो जाएगा। माइनस वन का क्यूब इज 1, ये हो जाएगा 300, इसको मल्टीप्लाई करके और ब्रैकेट में 100 माइनस 1 इज 99।
नेक्स्ट में ये zeros minus one minus ninety nine को मल्टीप्लाई करेंगे हम थ्री से तो कितना आएगा आपके पास? Two nine seven zero zero. Next step में क्या करेंगे, ये क्या है आपके पास, सिक्स जीरोस हैं, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और साइन किसका लगेगा, माइनस का, तो ये हो जाएगा two nine seven zero one. One इसके अंदर क्या हो गया, प्लस। अब ये इस पूरी डिजिट में से इस पूरी डिजिट को हम माइनस करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, nine seven zero two nine nine, ये आ गया आपका आंसर, राइट। सिमिलरली इसको सॉल्व करते हैं आप, इसको क्या लिख सकते हैं, हंड्रेड प्लस टू का क्यूब, इसमें कौन सी आइडेंटिटी लगेगी, x प्लस वाई का होल क्यूब जो होता है x cube y cube plus three x y x plus y. तो यहाँ x क्या है, फर्स्ट टर्म हंड्रेड, y क्या है, second term that is two. अब वैल्यूज पुट कर देते हैं यहाँ पर, x का क्यूब यानी कि हंड्रेड का क्यूब, y क्यूब यानी कि टू का cube, three hundred into two and hundred plus two. Again ये हो जाएंगे सिक्स जीरोस, ये हो जाएगा टू का क्यूब एट, थ्री टू ज़ा सिक्स हंड्रेड और ये हो जाएगा वन ज़ीरो टू। अब वन ज़ीरो टू को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व एंड सिक्स वन ज़ा सिक्स, साथ में टू जीरोस। इन सबको प्लस करते हैं, पहली तो सिक्स जीरोस आ जाएंगी, फिर plus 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 six one two zero eight, इसको प्लस कर देते हैं, ये आ जाएगा zero eight two one six, five zeros हैं, हो जाएगा zero one. This is your answer. Similarly last वाले में क्या करेंगे हम, नाइन नाइन्टी एट को कैसे लिख सकते हैं, थाउजेंड में से टू माइनस करेंगे, फिर इसका क्यूब लगाएंगे और अब यहाँ पर माइनस वाली आइडेंटिटी ये लगेगी। यहाँ x क्या है, थाउजेंड है फर्स्ट टर्म, y क्या है सेकेंड टर्म that is two है। अब यहाँ लगा देते हैं ये वाली आइडेंटिटी, x का क्यूब यानी कि थाउजेंड का क्यूब माइनस y का क्यूब यानी कि टू का cube minus three thousand multiply two into thousand minus two. कौन सी आइडेंटिटी लग रही है, ये वाली आइडेंटिटी लग रही है। चलिए इसको सॉल्व करते हैं अब। थाउजेंड का क्यूब, ये रहा थाउजेंड, ये रहा थाउजेंड का स्क्वायर, ये रहा थाउजेंड का क्यूब, यानी कि हमने नाइन जीरोस लगाई हैं, राइट। टू का क्यूब एट, थ्री टू ज़ा सिक्स और साथ में थाउजेंड, और ये हो जाएगा थाउजेंड में से टू कितना था, नाइन नाइन्टी एट। आगे nine zeros minus eight minus six को मल्टीप्लाई करेंगे नाइन नाइन्टी एट से क्या आएगा, ये आ जाएगा। अब क्या करेंगे, again nine zeros माइनस माइनस प्लस और साइन किसका, माइनस का, तो ये हो जाएगा five nine eight eight zero zero और लास्ट में आ जाएगा एट। अब जब हम इसमें से इसको माइनस करेंगे तो हमारे पास क्या आंसर आएगा, हमारे पास आएगा nine nine four zero one one nine nine two. This is your answer. चलिए करते हैं अब question number eight, last question of this video. तो क्वेश्चन एट्थ क्या कहता है, factorise each of the following. हमने इनको फैक्टराइज करना है। तो सबसे पहली इक्वेशन देखते हैं और इसको मैच करते हैं आइडेंटिटी से, कौन सी आइडेंटिटी लगेगी। तो क्यूब है एक तो, तो फर्स्ट यहाँ सब तो नहीं लगेगी, ठीक है। तो क्यूब वाली आइडेंटिटीज हैं ये वाली। यहाँ पर अगर मैं देखूँ ये आ रहा है a cube b cube plus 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 है, है ना, तो प्लस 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 और साथ में ये वाली क्यूब, यानी कि कौन सी आइडेंटिटी लग रही है, ये वाली आइडेंटिटी लग रही है। ये नहीं लग रही क्योंकि एक तो माइनस है, ये नहीं लग रही क्यों, क्योंकि यहाँ पर क्या है, यहाँ पर इतनी लंबी डिजिट थी और साथ में minus three x y z भी है, जेड थर्ड टर्म भी है, ठीक है। यहाँ थर्ड टर्म तो नहीं है आपके पास, तो यानी कि कौन सी आइडेंटिटी लगेगी, सिक्स्थ आइडेंटिटी लगेगी यहाँ पर, जिसको मैं लिखूंगी x प्लस वाई का whole cube, that is x cube y cube plus three x y into x plus y, ठीक है। अब इसको हम कंपेयर करेंगे। जब हम कंपेयर करेंगे तो ये क्या होगा, x का क्यूब किसके इक्वल है, एट ए क्यूब के इक्वल है, है ना। और y का क्यूब किसके इक्वल है, b क्यूब के इक्वल है, है ना। तो अब ध्यान से देखिए, यहाँ पर मेरे को चाहिए x और y की वैल्यू, यहाँ तो क्यूब की वैल्यूज आ रही हैं, है ना। क्या मैं इसको ऐसे लिख सकती हूँ, x का cube is equal to eight, eight किसका क्यूब होता है, टू का क्यूब होता है ना, टू टू ज़ा फोर एंड फोर टू ज़ा एट, और साथ में ए, इसका होल क्यूब, है ना। जब मैं इसको ओपन करूंगी तो क्या आएगा, एट ए का क्यूब। अब क्यूब से क्यूब कैंसिल, x की वैल्यू मेरे पास क्या आ गई, टू ए। तो यानी कि यहाँ x की जगह पे मैं क्या पुट करने वाली हूँ, टू ए पुट करने वाली हूँ। सिमिलरली y की value cube cube cancel, y की वैल्यू क्या आ गई, b। तो जैसे ही y की वैल्यू b आ गई मैं इसके अंदर पुट कर दूंगी, बाकी मुझे किसी से लेना देना नहीं है क्योंकि मुझे तो इस फॉर्म में चाहिए था, है ना। तो लिख देते हैं इसको टू ए प्लस बी का होल क्यूब, और इसको तीन बार लिख देंगे क्योंकि क्यूब है। तो ये हमने इसको फैक्टराइज कर लिया, खत्म। सिमिलरली सेकंड को देखिए, सेकंड में भी क्या है, क्यूब है लेकिन माइनस है, तो यानी कि अब कौन सी आइडेंटिटी लगेगी, यस माइनस वाले लगा देते हैं। X माइनस वाई का होल क्यूब क्या होता है, एक, एक, x cube minus y cube minus three x y into x plus y, ठीक है। अब फिर से हमें क्या ढूंढना है, एक्स और वाई ढूंढना है। एक्स क्या है, एक्स क्यूब क्या है, एट ए क्यूब, वाई क्यूब क्या है, बी क्यूब। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, एक्स क्यूब को मैं लिख सकती हूँ यहाँ पे एट ए, एट ए को लिख सकते हैं टू ए का होल क्यूब, क्यूब से क्यूब कैंसिल, एक्स आ गया टू ए। सिमिलरली क्यूब से क्यूब कैंसिल, वाई आ गया आपके पास बी। तो बस इसके अंदर पुट कर देंगे टू ए माइनस बी का क्यूब, जिसको मैं थ्री टाइम्स लिख सकती हूँ। ये आ गए मेरे फैक्टर्स, बात खत्म। चलिए करते हैं इसका नेक्स्ट पार्ट। तो इसके थर्ड पार्ट के लिए हम अगर आइडेंटिटी देखें तो क्या लग सकती है। सबसे पहली बात क्यूब में है तो यानी कि हम क्यूब वाली आइडेंटिटीज देखेंगे, है ना। माइनस में है तो हम माइनस वाली आइडेंटिटी देखेंगे, है ना। और यहाँ पर तो तीन थी, यहाँ पर तो सिर्फ दो ही डिजिट्स हैं, है ना, इतनी लंबी तो नहीं डिजिट जा रही है। तो यानी कि मेरी आइडेंटिटी यहाँ पे कौन सी लगने वाली है, सेवेंथ आइडेंटिटी लगने वाली है, राइट। तो मैं लिखती हूँ एक बार, तो मैंने यहाँ पर लिख दिया आइडेंटिटी, ओके। अब मुझे ढूंढनी है ये किस तरीके से लिखा हुआ है, राइट। तो अब देखिए सबसे पहले एक्स क्यूब ये है ट्वेंटी सेवन, तो यानी कि पहला मेरे पास एक्स क्यूब आ गया ट्वेंटी सेवन। फिर वाई क्यूब, वाई क्यूब कितना है मेरे पास वन ट्वेंटी फाइव ए क्यूब। आगे का मुझे देखने की नीड नहीं है, मुझे क्या चाहिए, मुझे सिर्फ एक्स और वाई की वैल्यू चाहिए, ठीक है, ओके। आगे चलते हैं। अब ये एक्स क्यूब है, ट्वेंटी सेवन किसका क्यूब होता है, क्या मैं इसको लिख सकती हूँ थ्री का क्यूब? क्यों? क्योंकि three multiply three nine, nine multiply three twenty seven, तो ट्वेंटी सेवन किसका क्यूब होता है, थ्री का। अब क्यूब से क्यूब से क्यूब कैंसिल, एक्स आ गया मेरे पास थ्री। वाह, अब क्या निकालना है मेरे को, y. Y cube is equal to, अब इसको देखिए वन ट्वेंटी फाइव किसका क्यूब है, क्या ये फाइव का क्यूब है, साथ में ए, इसको लिख सकते हैं इसका होल क्यूब। फाइव का क्यूब कैसे, five multiply five multiply twenty five multiply five one twenty five, बस क्यूब से क्यूब कैंसिल, वाई कितना आ गया फाइव ए। ये दोनों वैल्यूज यहाँ पुट कर देते हैं, थ्री माइनस फाइव ए का होल क्यूब, बस क्यूब है तो इसको थ्री टाइम्स लिख दो। देखिए इतना इजी हो गया हमारे लिए कि हमें सिर्फ एक्स वाई की वैल्यू से मतलब है, आगे जो मर्जी लिखा है ना भी देखोगे तो भी चलेगा। तो ये आ गया आपका आंसर। सिमिलरली इसको कंपेयर करते हैं, यहाँ पर भी क्या है, क्यूब है और माइनस है, तो डेफिनेटली यही लगने वाली है। फिर हम क्या ढूंढेंगे, एक्स और वाई ढूंढेंगे। एक्स यानी कि फर्स्ट टर्म, एक्स का क्यूब कितना हो गया सिक्सटी फोर ए क्यूब, वाई का क्यूब कितना हो गया twenty seven b cube. X Y ढूंढो, इसमें वैल्यू पुट करो, काम खत्म। तो देखिए एक्स क्यूब सिक्सटी फोर किसका क्यूब होता है, सोचिए, four multiply four, sixteen multiply four, sixty four. तो मैं लिख सकती हूँ इसको फोर साथ में ए इसका होल क्यूब, क्यूब से क्यूब कैंसिल, एक्स कितना आ गया, फोर ए आ गया। सिमिलरली सेकंड को देखिए, वाई क्यूब ट्वेंटी सेवन का तो हमें पता ही है, थ्री बी का होल क्यूब, क्यूब से क्यूब कैंसिल, वाई आ गया थ्री बी, बस एक्स आ गया, वाई आ गया और माइनस है तो ये वाली लगेगी, एक्स माइनस वाई का क्यूब, और इसको हम क्या लिख देंगे, थ्री टाइम्स लिख देंगे। ये आ गए हमारे फैक्टर्स। चलिए करते हैं next part. Next and last part है। अगेन यहाँ पर क्या दिख रहा है आपको, क्यूब दिखाई दे रहे हैं और माइनस दिखाई दे रहा है, तो डेफिनेटली क्या लगने वाली है आइडेंटिटी, x प्लस वाई का होल क्यूब लगने वाली है, सॉरी माइनस का, कि माइनस है ना बीच में, तो x cube minus y cube minus three x y into x minus y, इसी फॉर्म में है। चलिए ढूंढते हैं अब एक्स, एक्स क्यूब इसको इसके साथ लिखो, क्या आएगा आपके पास, twenty seven p cube, y cube कितना आ रहा है, one by two one six आ रहा है, ओके। तो एक्स क्यूब ट्वेंटी सेवन का क्यूब हमें पता है थ्री, साथ में पी का होल क्यूब, क्यूब से क्यूब कैंसिल, एक्स कितना आ गया थ्री पी। चलिए अब वाई ढूंढते हैं, वाई का क्यूब टू वन सिक्स किसका क्यूब होता है, सोचिए, ये होता है सिक्स का, six multiply six multiply six that is six, thirty six multiply six, ये होता है टू वन सिक्स। ये वन बाय में है तो हम इसको वन बाय सिक्स का होल क्यूब लिख देंगे, क्यूब से क्यूब कैंसिल, वाई कितना आ गया वन बाय सिक्स आ गया। बस हमने इसमें वैल्यू पुट कर देनी है, एक्स माइनस वाई यानी कि three p minus one by six का होल क्यूब क्या हो जाएगा, इसको हम लिख देंगे, हम थ्री टाइम्स लिख देंगे, तो ये आ गया आपका आंसर। अभी तक आप सोच रहे होगे कि हमने इस आइडेंटिटी का तो यूज़ नहीं किया, ऑब्वियसली हमने इस आइडेंटिटी का यूज़ नहीं किया, क्यों? क्योंकि अभी तक हमारे पास थ्री डिजिट का क्यूब नहीं आया था, अभी तक हमारे पास टू डिजिट के क्यूब चल रहे थे। जैसे आप लास्ट में भी देख सकते हो टू डिजिट के क्यूब चल रहे थे, थर्ड वाले में क्या है, इतना बड़ा है, इतना बड़ा तो कहीं नहीं आया ना अभी तक, तो इसीलिए हमने अभी लास्ट आइडेंटिटी यूज़ नहीं की है जो आगे क्वेश्चंस में यूज़ होगी। So thank you, that's all for this video. Next video में हम कवर करेंगे question number nine to sixteen. Thank you.